Hello students, today we will learn standard eight chapter number five सवाल बालमन के जवाब डॉक्टर कलाम के। इसमें कुछ इस टाइप का है कि कोई मतलब इंटरव्यू होता है या फिर ऐसा कुछ होता है जिसमें डॉक्टर कलाम है, उनसे जो बच्चे हैं वो बहुत सारे क्वेश्चंस करते हैं और डॉक्टर कलाम उनके आंसर्स देते हैं। तो चलिए देखते हैं। प्रश्नोत्तर शैली में प्रस्तुत यह साक्षात्कार डॉक्टर अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम से बच्चों की बातचीत पर आधारित है। यह बातचीत तब संपन्न हुई थी जब डॉक्टर कलाम राष्ट्रपति पद पर आसीन थे। वे बच्चों की जिज्ञासाओं का तुरंत उत्तर देने के लिए सदैव तत्पर रहते थे। कौन? डॉक्टर कलाम जो है, हमेशा वो क्या करते थे, सब बच्चे जो थे उनकी क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए रेडी रहते थे। कब? वो जब राष्ट्रपति के पद पर थे तब। तो चलिए देखते हैं कि आगे क्या है, कौन से क्वेश्चन से। आप देख सकते हो जो पिक्चर है उसमें यहाँ पे डॉक्टर कलाम बैठे हुए और यहाँ पे सामने सब बच्चे हैं और एक बच्चे के हाथ में माइक भी है। प्रश्नकर्ता आर अरविंद, कक्षा तीन, सेंट मैट्स स्कूल चेन्नई। कहाँ से है? आर अरविंद स्कूल है वहाँ से है। सॉरी, आर अरविंद उसका नाम शॉर्ट में दिया है और तीसरी कक्षा में है। सेंट मैट्स स्कूल चेन्नई से है। क्या आप अपने बचपन की कोई यादगार घटना में सुना सकते हैं? उन्होंने क्या बोला कि क्या आप अपने बचपन की कोई चाइल्डहुड जो कोई मतलब कि घटना हो वो आप हमें सुना सकते हो? तो डॉक्टर कलाम, कक्षा पाँचवीं में मेरे शिक्षक से शिव सुब्रमण्यम अय्यर की एक बात मुझे याद है। एक दिन कक्षा में वे हमें यह बता रहे थे कि कोई पक्षी कैसे उड़ता है। उन्होंने हमें रामेश्वरम के समुद्र तट पर ले जाकर इसका जीवंत उदाहरण दिया। वह ऐसी यादगार घटना थी जो मेरे मन मस्तिष्क में हमेशा के लिए बैठ गई। इसी से मुझे आज आगे विज्ञान पढ़ने की प्रेरणा मिली। क्या डॉक्टर कलाम ने क्या बताया कि जब वो फिफ्थ स्टैंडर्ड में थे तो उनके टीचर कौन, श्री शिव सुब्रमण्यम अय्यर, उनकी एक बात उन्हें याद है। कौन सी? कि एक दिन क्लास में वो बता रहे थे कि कोई बर्ड जो होता है वो कैसे उड़ता है, कैसे फ्लाई करता है। तो उन्होंने क्या किया कि रामेश्वरम का जो समुद्र तट है वहाँ पे वो लेके गए और इसका जीवंत उदाहरण दिया, मतलब कि उन्हें प्रैक्टिकल दिखाया कि कोई जो बर्ड है वो कैसे फ्लाई करता है। तो ये वो ऐसी घटना थी कि जो इनके मन और मस्तिष्क में इतनी अच्छी तरह से बैठ गई कि जिसकी वजह से उन्हें आगे साइंस स्टडी करने की प्रेरणा मिली। अब कोई ऐसा ही प्रैक्टिकल चीज़ है या फिर कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट है जो आपको सर ने या मैम ने दिखाया तो आपको तुरंत याद रह जाएगा। क्यों? क्योंकि वो आपको प्रैक्टिकली दिखाया गया है। देखी हुई चीज़ पढ़ने या फिर सुनने से ज़्यादा पहले याद रह जाती है। आप सोचते होगे कि मूवी देखना तो बहुत मज़ा आता है, मूवी में तो हमें सब पूरी स्टोरी याद रह जाती है, तो बुक का जो रीड किया है वो क्यों नहीं रहता? वो इसकी वजह से क्यों? क्योंकि देखी हुई चीज़ जो है वो सुनने से और पढ़ने से ज़्यादा याद रहती है। आगे का क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्नकर्ता, सरयू मकर। कौन? मकर नाम है उसका। कक्षा पाँच, वाल्मीकि नगर हिंदी माध्यमिक शाला नागपुर। कहाँ से है? वाल्मीकि नगर हिंदी माध्यमिक शाला नागपुर से है, फिफ्थ स्टैंडर्ड में है। बचपन में हमें किस भाषा को प्रमुखता देनी चाहिए? बचपन में जब हम छोटे होते हैं, बचपन में तो हमें कौन सी भाषा, कौन सी लैंग्वेज को प्रमुखता मतलब कौन सी लैंग्वेज सबसे पहले सीखनी चाहिए या फिर कौन सी लैंग्वेज में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहना चाहिए? डॉक्टर कलाम, मैंने स्वयं माध्यमिक शिक्षा तक की पढ़ाई की की पढ़ाई अपनी मातृभाषा के माध्यम से पूरी की है। कॉलेज और उससे आगे की शिक्षा अंग्रेजी माध्यम की संस्थाओं में हुई। मेरा मानना है कि हम कॉलेज में भी माध्यम के, कॉलेज में भी माध्यम के रूप से, रूप में मातृभाषा का चुनाव कर सकते हैं, क्योंकि युवा अपनी मातृभाषा में ही सोचता है, उसी में अपनी इस बात सहजता से कहने में सक्षम होता है। पर इससे कोई भी दो राय नहीं कि वैश्विक स्तर पर संपर्क के लिए हमें अंग्रेजी जैसी एक संपर्क भाषा की नितांत आवश्यकता है। क्या स्टूडेंट ने क्या पूछा कि हम जब छोटे होते तो हमें कौन सी लैंग्वेज में ज़्यादा सीखना चाहिए, कौन सी लैंग्वेज को प्रमुखता मतलब कि आगे ध्यान देना चाहिए कि जिसकी वजह से हमें फ्यूचर प्रॉब्लम ना हो। तो इन्होंने क्या बोला कि उन्होंने माध्यमिक माध्यमिक तक की जो स्टडी की वो अपनी मातृभाषा में की, लेकिन आगे की कॉलेज से आगे की जो की उसमें इंग्लिश मीडियम अंग्रेजी माध्यम की संस्थाओं में की। लेकिन उनका मानना क्या है कि कोई भी इंसान जो है वो चाहे कोई भी लैंग्वेज सीख ले, लेकिन जो उसकी मातृभाषा है उसी में वो अपनी बात या फिर कोई भी काम या फिर अपना जो दिमाग है वो सोचता है उसका दिमाग, तो वो भी किसमें सोचता है कि उतने उसकी मातृभाषा में ही सोचता है। और वो अपनी बात सहजता से मतलब अच्छे से कब प्रेजेंट कर पाता है, जब वो अपनी मातृभाषा में जब बोलता है तभी वो अच्छे से प्रेजेंट कर पाता है, बाकी कोई अलग से वो प्रेजेंट नहीं कर पाता। एग्जाम्पल कि आप गुजराती बोलते हो और अगर आपको मैंने इंग्लिश में प्रेजेंट करने में के लिए बोला तो आप नहीं कर पाओगे अच्छे से। क्यों? क्योंकि वो आपकी मातृभाषा नहीं है, उसमें आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। लेकिन अगर मैंने गुजराती में ही आपको बोला तो आप क्या कर पाओगे कि अच्छे से प्रेजेंट कर पाओगे, अच्छे से एक्सप्लेन भी कर पाओगे अगर मैं आपको कोई क्वेश्चन करूँगी तो। वो क्यों? क्योंकि उसमें आपको पता है कि मैं इस तरह से या फिर इस एग्जाम्पल से प्रेजेंट करूँगा या फिर कोई एक्सप्लेन करूँगा तो समझ में जल्दी आ जाएगा, वो आपको भी समझ में आएगा और सामने वाले को भी समझ में आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको दूसरी कोई लैंग्वेज सीखनी ही नहीं है। वैश्विक स्तर मतलब कि कंट्री से मतलब कि आपको अगर फॉरेन जाना है या फिर कोई अदर कंट्री में जाना है तो आपको उसके लिए क्या सीखना पड़ेगा? इंग्लिश लैंग्वेज भी सीखनी पड़ेगी या फिर आप जैसे प्लेस पर जाते हो उसी प्लेस की वहाँ के रिलेटेड जो कोई भी लैंग्वेज है वो आपको सीखनी पड़ेगी। आगे का क्वेश्चन देखते हैं। अर्श पटेल कौन है? अर्श पटेल, कक्षा पाँच, चंदूलाल विद्या मंदिर, मुंबई। कहाँ से है? बॉम्बे से है, चंदूलाल विद्या मंदिर से। कौन से स्टैंडर्ड में है? फिफ्थ स्टैंडर्ड में। अर्श पटेल नाम है उसका। चलिए देखते हैं उसका क्वेश्चन क्या है। यदि हम आपकी तरह बनना चाहे तो हमें क्या करना चाहिए? यदि हम आपकी तरह बनना चाहे, डॉक्टर कलाम से क्या पूछते हैं कि अगर हम आपकी तरह बनना चाहे तो हमें क्या करना चाहिए? तो उनका आंसर क्या है, चलिए देखते हैं। डॉक्टर कलाम, जब आप युवा अवस्था में कदम रखें तभी आपको जीवन में लक्ष्य निर्धारित कर लेना होगा। हमेशा कुछ बड़ा सोचो। जैसे ही यह अनुभूति हो कि आप आखिर बनना क्या चाहते हैं, तभी से उस दिशा में प्रयास और श्रम प्रारंभ कर दो। कहने का अर्थ है कि जी तोड़ मेहनत करो। ज्यों ज्यों आप आगे की ओर बढ़ोगे, आपका सामान बाधाओं तथा कठिनाइयों से, आपका सामना बाधाओं तथा कठिनाइयों से होगा। आपको अंदर, अपने अंदर दृढ़ साहस पैदा करना होगा। समस्याओं को पराजित करने में महारत हासिल करनी होगी, तभी जीवन में सफल हो पाओगे। पहले यह ज़रूरी है कि आप निरंतर ज्ञान अर्जित करो। क्या जैसे आप युवा अवस्था, मतलब कि कुछ एक्सप्लेन हो जाए आपको या फिर समझ में आ जाए आपको, तो क्या करना है आपको कि आपका आपकी जो लाइफ है उसका मेन गोल क्या है, आपको बनना क्या है, वो आपको तभी से डिसाइड करना होगा। और ऑलवेज क्या करना है कि आप कुछ बड़ा ही सोचना है, कोई छोटा मत सोचो। क्यों? क्योंकि अगर आप थोड़ा सा सोचोगे तो उसमें से आधा ही आपका हासिल हो पाएगा। तो आपको क्या करना है कि हमेशा बहुत ही बड़ा सोचना है, बहुत बड़ा मतलब कि जो आप कर पाओ। फिर ऐसा नहीं है कि बैठे बैठे ही आपको खाना नहीं मिलता, उसके लिए भी आपको मेहनत करनी पड़ती है। तो अगर आप कुछ बड़ा सोचोगे तो उससे आधी सिद्धि प्राप्त कर पाओगे, मतलब आधे तक आप पहुँच पाओगे। तो क्या है कि आपको जैसे ही ऐसी मतलब ऐसा फील हो कि अब मुझे बनना क्या है, मतलब कि आपका गोल फाइनल हो जाए, तो तभी से आपको क्या करना है कि उसी दिशा में प्रयास, उसी दिशा में मेहनत, मतलब कि उसी के रिलेटेड मेहनत करनी शुरू कर देनी है और जी तोड़ मेहनत करनी है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे तो आपका सामना बाधाओं तथा कठिनाइयों से, बहुत सारे प्रॉब्लम्स से होगा, लेकिन आपको अपने अंदर की जो दृढ़ साहस है वो कभी छोड़ना नहीं है, अपना कॉन्फिडेंस कभी खोना नहीं है। सामने वाला चाहे कुछ भी बोले। कई बार क्या होता है कि आप बोलोगे कि मुझे ये करना है या फिर ये करना है, तो किसी के सामने आप ये बात बताओगे या फिर किसी को बोलोगे कि मुझे ये करना है, या फिर कोई आपको पूछेगा कि आपको क्या करना है और आपको बताओ, आप बताओगे तो वो क्या बोलेगा आपको कि तेरे से ये नहीं होगा तो ये नहीं कर पाएगा। तो आपको क्या करना है कि अपना जो कॉन्फिडेंस है वो खोना नहीं है।
क्यों? क्योंकि अगर एक बार आपने अपना कॉन्फिडेंस खो दिया तो फिर आगे आपसे कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो आपको अपना जो कॉन्फिडेंस है वो कभी भी छोड़ना नहीं है। सामने वाला चाहे कुछ भी बोले, लेकिन हमारा क्या है, एक ही गोल है कि मुझे ये करना है मतलब करना है। किसी की वजह से आपको अपना कॉन्फिडेंस नहीं खोना है। और ऐसे ही आपको सिद्धि प्राप्त मतलब आपको सक्सेस मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चिराग जैन, कक्षा सात, बॉम्बे कैम्ब्रिज अंधेरी, पश्चिम मुंबई। मुंबई से है अंधेरी में, अंधेरी जो एरिया है वहाँ से बॉम्बे कैम्ब्रिज स्कूल है सेवेंथ स्टैंडर्ड में, चिराग जैन करके है। उनका क्वेश्चन क्या है? यह कौन सी बड़ी, वह कौन सी बड़ी चुनौती है जिसका सामना हमें आज करना पड़ रहा है? ऐसी कौन सी बड़ी चुनौती है जिसका सामना हमें आज करना पड़ रहा है? डॉक्टर कलाम क्या कहते हैं? भारत को सन 2020 तक एक विकसित राष्ट्र के रूप में परिवर्तित करना और देश के एक अरब से अधिक नागरिकों के चेहरों पर मुस्कान देखना, यही राष्ट्र के सक्षम सबसे बड़ी, समक्ष सबसे बड़ी चुनौती है। सन 2020 जो भी चल रहा है, 2020 तक एक विकसित राष्ट्र के रूप में भारत जो है उसे परिवर्तित करना है। अंग्रेज़ों की वजह से हमारे देश में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई। यहाँ पे उन लोगों ने बहुत सारी मतलब कि जो विकसित राष्ट्र था, जो हमारा देश है वो बहुत ही ज़्यादा विकास कर रहा था, उससे वो पीछे आ गया, मतलब अधोगति करने लगा करने लगा था। तो हमें क्या करना है कि उसे बहुत ही आगे बढ़ाना है और हर एक इंसान के चेहरे पे, देश में अरब से ज़्यादा अधिक, अरब से ज़्यादा जो इंसान है, नागरिक है, उनके चेहरे पर मुस्कान, और यही सब राष्ट्र है उसके समक्ष सबसे बड़ी चुनौती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्ष चांडक, कक्षा सात, डॉक्टर एस राधाकृष्णन विद्यालय, मलाड, मुंबई। मुंबई से ही है ये भी, बॉम्बे से मलाड, डॉक्टर एस राधाकृष्णन विद्यालय से, सेवेंथ स्टैंडर्ड में हर्ष चांडक। चलिए देखते हैं उसका क्वेश्चन क्या है। आपकी दृष्टि में साहस की परिभाषा क्या है? आपकी दृष्टि में साहस की परिभाषा मतलब परिभाषा मतलब क्या है? परिभाषा मतलब कि आप साहस जो है उसकी बारे में क्या सोचते हो। चलिए देखते हैं डॉक्टर कलाम का क्या आंसर है। अपनी जान की परवाह किए बिना दूसरों को संकट से या आपदा से बचाना ही साहस है। कई बार क्या होता है कि आप रास्ते पे जा रहे हो या फिर कोई ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, नेचुरल कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर कोई प्रॉब्लम ऐसी हुई कि कहीं पे कोई इंसान की गलती से आ गई तो अपनी जान की मतलब अपनी परवाह किए बिना जब दूसरे को संकट से, मुश्किल से या फिर आपदा से बचाते हैं, वही क्या है? साहस है। होता यही है कि हमें किसी को बचाना तो है, लेकिन हमें डर क्या लगता है? अगर उसको बचाने में मुझे कुछ हो गया तो? तो ये साहस की परिभाषा नहीं है। दूसरे को अपना सोचे बिना ही दूसरे को हेल्प करना, वो क्या है साहस की परिभाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तरुण पटेल, कक्षा आठ, Swaminarayan independent school, London. London से है, स्वामीनारायण इंडिपेंडेंट स्कूल से। एट स्टैंडर्ड में तरुण पटेल। हम प्रवासी भारतीय मातृभूमि के प्रति गर्व की भावना कैसे विकसित करें? क्या हम प्रवासी भारतीय मातृभूमि के प्रति गर्व की भावना कैसे विकसित करें? देखते हैं उनका आंसर क्या दिया डॉक्टर कलाम ने। भारतीय मूल का कोई भी व्यक्ति एक बृहद भारतीय परिवार का अंग है और उसे हमारे देश की सांस्कृतिक विरासत पर गर्व है। सौभाग्य से आप लोग ऐसी स्थिति में हैं कि अपनी मातृभाषा से अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं और यही आपके लिए गौरव की बात है। क्या भारतीय मूल का मतलब कि हमारे देश का कोई भी नागरिक, कोई भी व्यक्ति, कोई भी इंसान चाहे कहीं पे भी जाए, लेकिन वो भारत, बृहद भारतीय परिवार का क्या है, एक अंग है, एक मेंबर है, उसे हमारे देश के सांस्कृतिक विरासत मतलब सांस्कृतिक मतलब जो पहले से हमें मिली है या फिर हमारे संस्कार, ये सब जो है हमारे, हमें कहाँ से हमारी प्रॉपर्टी में मिले है। ज़रूरी नहीं है प्रॉपर्टी में ज़मीन जायदाद या फिर पैसा ही मिले, संस्कार भी मिलते हैं या फिर हमारी संस्कृति जो है इंडिया में जितने भी टेम्पल्स है वो सब है, वो भी हमारी प्रॉपर्टी मतलब वो हमारी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है, लेकिन वो क्या है कि हमें सांस्कृतिक विरासत में मिला है, हमारी जो विरासत में हमें मिला है उस पर हमें गर्व है। सौभाग्य से आप लोग ऐसी स्थिति में अपनी मातृभूमि से अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं और यही आपके लिए गौरव की बात है। आगे का क्वेश्चन देखते हैं। सत्यम, सत्यम करके स्टूडेंट है, कक्षा दस, टेंथ स्टैंडर्ड में, जिला स्कूल, जिला स्कूल मुंगेर, मुंगेर से जिला स्कूल से। जो भी बच्चे आपसे मिलते हैं वे कहते हैं कि वे एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक, इंजीनियर, डॉक्टर आदि बनना चाहते हैं, पर किसान, मजदूर और कलाकार भी किसी राष्ट्र के लिए उतने ही महत्वपूर्ण हैं। हम ऐसे परिवार, ऐसे ही परिवारों से आते हैं। हमारे लिए आपका क्या संदेश है? क्या कि डॉक्टर कलाम से जितने भी बच्चे मिलते हैं वो सब क्या बनना चाहते हैं? एक प्रसिद्ध जाने पहचाने साइंटिस्ट, इंजीनियर, डॉक्टर एक्सेट्रा बहुत बनना चाहते हैं। तो कोई किसान, मजदूर और कलाकार जो है वो भी हमारे राष्ट्र के लिए, हमारे देश के लिए उतने ही ज़रूरी है, उतने ही महत्वपूर्ण है। तो हम भी ऐसे ही परिवारों से आते हैं कि किसान, मजदूर या कलाकार। हमारे पेरेंट्स ऐसे हैं तो हम ऐसे परिवार से आते हैं, तो हमारे लिए आपका क्या संदेश है? तो डॉक्टर कलाम क्या कहते हैं? किसान, मजदूर, कलाकार और दस्तकार ये सभी हमारे राष्ट्र के अभिन्न अंग है। राष्ट्र निर्माण में हमें उन सभी को, उन सभी की सेवाओं के समान रूप से दरकार है। आप सभी को चाहिए कि अपने अपने क्षेत्रों में खूब उन्नति करें। क्या कि हर एक इंसान है उसे क्या करना है कि अपने अपने क्षेत्र में, अपने अपने फील्ड में मेहनत करनी है और हमें ऐसे आगे बढ़ना है। क्यों? क्योंकि कोई भी देश है वो अकेले इंजीनियर या फिर अकेले साइंटिस्ट या फिर अकेले डॉक्टर से नहीं चलता, कोई अकेले टीचर से भी नहीं चलता। क्यों? क्योंकि कोई डॉक्टर है तो डॉक्टर कोई इंजीनियर का काम करेगा? नहीं करेगा। खेत में काम करेगा? नहीं करेगा। वो क्या काम करेगा? सिर्फ अपना ही काम करेगा। जैसे कि कोई एग्जांपल के स्कूल है या फिर कोई कंपनी है, जैसे कि समझ लो कोई कंपनी है तो कंपनी एक इंसान ने बना तो दी, लेकिन वो क्या उससे अकेले से चल पाएगी? नहीं चल पाएगी। उसे कौन कौन ढूंढना पड़ेगा? उसके नीचे कर, काम करने वाला मजदूर वर्ग, फिर कोई सीए ढूंढना पड़ेगा, कोई सुपरवाइज़र ढूंढना पड़ेगा, वाइस सुपरवाइज़र ढूंढना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो जो है वो खुद अकेला कुछ भी नहीं कर पाएगा। कोई एक इंसान है उसके नीचे बहुत सारे लोग जब काम करेंगे तो ही उसका काम हो पाएगा। ऐसे ही एग्जाम्पल की आप देख सकते हो यहाँ पे कि आपको यहाँ पे कोई एक मतलब कि स्कूल के बारे में बताती हूँ कि स्कूल जो है ये स्कूल बना दी मैंने, अब ये स्कूल तो बन गई, यहाँ पे स्कूल बन गए तो क्या सिर्फ स्कूल से काम चल जाएगा? स्कूल में कौन कौन चाहिए? प्रिंसिपल चाहिए, सुपरवाइज़र चाहिए, टीचर चाहिए, प्यून चाहिए, स्टूडेंट्स भी चाहिए, बहुत सारे सब चाहिए ना। ऐसे ही हो जाएगा? नहीं होगा। तो ट्रस्टी जो है उन्होंने क्या किया, स्कूल तो बना दी, तो वो क्या करेंगे कि प्रिंसिपल ढूंढेंगे। तो सिर्फ ट्रस्टी और प्रिंसिपल से स्कूल चलेगी? नहीं चलेगी। उस ये दोनों जो है इनसे स्कूल नहीं चलेगी। तो वो क्या करेंगे, सुपरवाइज़र भी ढूंढेंगे, टीचर भी ढूंढेंगे, प्यून भी ढूंढेंगे और लास्ट में स्टूडेंट्स भी। क्यों? क्योंकि ये जो ये लोग हैं इनसे भी स्कूल चलेगी? नहीं चलेगी, इनसे भी स्कूल नहीं चलेगी। उसके लिए कौन चाहिए? स्टूडेंट्स भी चाहिए। Students, teachers, peon, supervisor, principal और ट्रस्टी, इन सबसे स्कूल चलेगी, तभी वो एक स्कूल बन पाएगी। ऐसे ही वो स्कूल बनेगी? नहीं बनेगी। अगर घर है आपका तो घर में कौन कौन चाहिए?
मम्मी चाहिए, पापा चाहिए, पापा भी चाहिए और मम्मी भी चाहिए, लेकिन उन दोनों से सिर्फ चलेगा नहीं चलेगा। उसके लिए आप भी चाहिए, सिस्टर भी चाहिए, ब्रदर भी चाहिए। अकेले से घर नहीं चलता, घर भी नहीं चलता, स्कूल भी नहीं चलता, कोई कंपनी भी नहीं चलती। तो ऐसे ही जो कंट्री है पूरी, कंट्री में क्या होगा कि कंट्री में भी यही प्रॉब्लम होगा। अब सिर्फ चीफ मिनिस्टर है, सीएम है, उनसे चलेगी कंट्री? नहीं चलेगी। उनके नीचे भी बहुत सारे लोग चाहिए। कौन कौन? कि वो है, वो गवर्नमेंट जो अधिकारी सब होते हैं वो चाहिए, लेकिन फिर भी उनसे भी नहीं चलेगी। कौन कौन चाहिए कि फार्मर, टीचर, डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब चाहिए। क्यों? फार्मर है तो क्या होगा कि वो खाना मतलब कि फसल पकाएगा, फसल बनेगी, आपको खाना मिलेगा पूरे देश को। फिर टीचर है तो टीचर से क्या होगा कि पूरे देश में जितने भी बच्चे हैं उनको स्टडी कर स्टडी मिल जाएगी, कि उनको पढ़ाई करने के लिए, उनको सिखाने के लिए भी कोई मिल जाएगा। डॉक्टर है, डॉक्टर क्या करेगा कि वो सब जिसकी भी तबीयत खराब हो या फिर कोई बीमार है तो उसे भी अच्छा करेगा। इंजीनियर है तो इंजीनियर भी इलेक्ट्रिक इंजीनियर होते हैं, ऐसे सब इंजीनियर होते हैं, उनकी हेल्प से होता है। तो इसका मीनिंग सिर्फ क्या था, आपको यह समझाना था कि इन्होंने क्या पूछा कि तो हमें क्या सीखना है। तो डॉक्टर कलाम ने क्या बोला कि ये जो है किसान, मजदूर, कलाकार, ये सब कैसे अंग है, अभिन्न अंग है, इनकी भी ज़रूरत हमें पड़ती है, इसलिए सबको अपने अपने क्षेत्र में आगे उन्नति करनी चाहिए।